नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। तमिलनाडु के युवा कल्याण मंत्री उदयनिधि स्टालिन के सनातन धर्म को खत्म करने के बयान को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि मैं तमिलनाडु के लोगों का बहुत सम्मान करती हूं, लेकिन उनसे मेरा विनम्र अनुरोध है कि हर धर्म की अपनी अलग भावनाएं होती हैं। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, यह एक लोकतांत्रिक देश है और साथ ही विविधता में एकता ही हमारा मूल है, इसलिए मैं सनातन धर्म का सम्मान करती हूँ। हम मंदिर, मस्जिद, चर्च हर जगह जाते हैं। बंगाल में पुरोहितों को पेंशन दी जाती है। हमें ऐसी किसी भी बात पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए जिससे बड़े वर्ग या छोटे वर्ग को ठेस पहुंचे। प्रमुख मुस्लिम संगठन जमीयत उलेमा ए हिंद के प्रमुख मौलाना अरशद मदनी ने हर भारतीय के हिंदू होने संबंधी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संचालक मोहन भागवत के बयान को निरर्थक करार देते हुए सोमवार को आरोप लगाया कि संघ देश में शांति, सद्भाव और भाईचारे को लेकर अपनी प्रतिबद्धता से पीछे हट गया है। जमीयत की ओर से जारी बयान के मुताबिक मदनी ने संवाददाताओं से बातचीत में विपक्षी गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance का समर्थन भी किया और कहा कि देश में नफरत का माहौल खत्म करने के लिए राजनीतिक बदलाव जरूरी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को नई दिल्ली के सात लोक कल्याण मार्ग स्थित अपने आधिकारिक आवास पर राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 के विजेताओं से मुलाकात की और उनके साथ बातचीत के पल बिताए। इस दौरान पीएम मोदी ने अपने चेहरे के तेज का राज भी बताया। पीएम मोदी ने कहा कि आपकी तरफ जब मैं देखता हूं, आप इतने महान देश के सारे काम इतनी आसानी से कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत का नाम इतना ऊंचाई पर है। आप हर रोज निरंतर प्रयास कर रहे हैं, फिर भी आपके चेहरे पर तेज और हंसी है। अच्छा, आप लोग स्कूल में पढ़ाते हैं पर प्रकाशित तो मेरा जो तेज है वो 140 करोड़ लोगों का तेज है जो रिफ्लेक्ट होता है। पीएम मोदी ने अपने चेहरे की ओर इशारा करते हुए कहा तो ये पर प्रकाशित है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने राजस्थान की राजधानी जयपुर में संसद और विधानसभा में महिलाओं के प्रतिनिधित्व पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि जल्द ही संविधान में संशोधन के साथ महिलाओं को संसद और राज्य विधानसभाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व मिलेगा। जहां तक संविधान का सवाल है, मैं चाहता हूं कि आप लड़कियां ध्यान दें। पंचायतों और नगर पालिकाओं में सभी चुनावों में लड़कियों और महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण मिलता है। यह आरक्षण बहुत महत्वपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट में जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 निरस्त किए जाने के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई चल रही है। सुनवाई के दौरान एनजीओ रूट्स इन कश्मीर के एडवोकेट ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अकबर लोन ने राज्य विधानसभा में 2018 में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया था। इसके बाद सॉलिसिटर जनरल ने भी मांग की कि कोर्ट अकबर लोन से एक हलफनामा मांगे जिसमें वह अलगाववाद और पाकिस्तान की आतंकवादी हरकतों का विरोध करे। एनजीओ ने ग्यारह फरवरी दो हज़ार अठारह के अखबारों की कुछ प्रतियां भी सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने सोमवार को कहा कि यूपीआई पेमेंट भारत की रीढ़ की हड्डी बन गया है। आगे बोले कि देश में डिजिटल भुगतान पारिस्थितिकी तंत्र में क्रांति ला दी है और लाखों बैंक रहित व्यक्तियों को औपचारिक वित्तीय प्रणाली में लाकर वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। RBI governor Shaktikanta Das RBI और बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट्स द्वारा आयोजित जी बीस टेक स्प्रिंट फिनाले को संबोधित कर रहे थे। भारत की जी बीस अध्यक्षता के तहत चौथे जी बीस टेक स्प्रिंट की शुरुआत चार मई दो हज़ार तेईस को की गई थी। इसका विषय था सीमा पार भुगतान के लिए तकनीकी समाधान।
पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकड़ ने कहा, कश्मीर मुद्दे का हल निकाले बिना भारत के साथ व्यापार संभव नहीं है। कार्यवाहक पीएम ने एक टीवी चैनल को दिए गए साक्षात्कार में यह बात कही। उन्होंने कहा कि भारत को सबसे बड़े लोकतंत्र में सबसे महान लोकतंत्र बनना चाहिए। लोग भारत के साथ रिश्ते सुधारने की मंशा जताते हुए उन्होंने कहा कि हम युद्ध नहीं चाहते और शांतिपूर्ण ढंग से विवादित मुद्दे को हल करना चाहते हैं। भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज गौतम गंभीर का हाल ही में एशिया कप 2023 का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें दर्शक जब कोहली कोहली के नारे लगाते हैं तो गंभीर उन्हें अश्लील इशारा करते हैं। अब इस पर गंभीर की सफाई आई है। गंभीर ने कहा है कि सोशल मीडिया पर पूरा सच नहीं दिखाया जाता। उन्होंने कहा कि वहां पर हिंदुस्तान मुर्दाबाद और कश्मीर मुद्दे को लेकर नारे लग रहे थे और उनकी प्रतिक्रिया इसी को लेकर थी। बीते कई घंटों से तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के बेटे उदयनिधि स्टालिन का बयान साझा किया जा रहा है। उदयनिधि ने अपने बयान में सनातन धर्म की डेंगू और मलेरिया से तुलना की। वह यही नहीं रुके, बल्कि इसे इरेडिकेट करने की भी धमकी दी। यह बयान उन्होंने तमिलनाडु प्रगतिशील लेखक संघ के एक कार्यक्रम में दिया। उन्होंने कहा कि उन्हें किसी का कोई खौफ नहीं है और वह सनातन का केवल विरोध नहीं करेंगे, उसका खात्मा करने तक का काम करेंगे। अयोध्या स्थित तपस्वी छावनी मंदिर के मुख्य पुजारी जगत गुरु परमहंस आचार्य ने सनातन धर्म संबंधी टिप्पणी को लेकर तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन को सिर काटने वाले को 10 करोड़ रुपए इनाम देने की सोमवार को घोषणा की। परमहंस आचार्य ने कहा, मैं स्टालिन का सिर काट कर मेरे पास लाने वाले को 10 करोड़ रुपए नकद इनाम दूंगा। अगर किसी ने स्टालिन को मारने की हिम्मत नहीं की तो मैं खुद उन्हें दुनिया के किसी भी कोने से ढूंढूंगा और मार डालूंगा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक जी बीस देशों का शिखर सम्मेलन आयोजित होने जा रहा है। ऐसे में देश के अनेक हिस्सों से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचने वाले कई ट्रेनों को डाइवर्ट किया गया है। इन्हीं ट्रेनों में राजेंद्र नगर टर्मिनल से चलकर नई दिल्ली पहुंचने वाली संपूर्ण क्रांति सुपरफास्ट ट्रेन और दरभंगा से चलकर नई दिल्ली स्टेशन पहुंचने वाली दरभंगा नई दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन को भी डाइवर्ट किया गया है। संपूर्ण क्रांति सुपरफास्ट और दरभंगा संपर्क क्रांति सुपरफास्ट को भी डाइवर्ट किया गया। ये दोनों प्रीमियर ट्रेनें आठ और नौ सितंबर दो हज़ार तेईस को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के बजाय आनंद विहार टर्मिनल पर पहुंचेगी। एशिया कप 2023 से एक बड़ी खबर सामने आ रही। बीच टूर्नामेंट में एशियन क्रिकेट काउंसिल ने एक बड़ा फैसला लिया है। श्रीलंका के कोलंबो में होने वाले फाइनल समेत सुपर चार स्टेज के सभी मुकाबलों को हम्बनटोटा में शिफ्ट कर दिया गया है। बता दें, कोलंबो में समय काफी तेज बारिश हो रही है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक यहां लगातार बारिश होगी। यही कारण है कि एसीसी ने कोलंबो के सभी मुकाबलों को शिफ्ट किया है। अब एशिया कप का फाइनल भी इसी मैदान पर सत्रह सितंबर को खेला जाएगा। हाल में स्लीपर बसों में हादसे के बाद आगजनी की बढ़ती घटनाओं को देखते हुए केंद्र सरकार ने नए मानदंड जारी किए हैं, जिसे जल्द से जल्द लागू करने का निर्देश दिया गया है। नए मानदंड के मुताबिक किसी भी आपात स्थिति में बस के अंदर मौजूद यात्रियों को तेजी से बाहर निकालने के लिए सभी नई स्लीपर कोच बसों के हर बर्थ पर एक हथौड़ा रखना होगा। इसके अलावा विमानों की तरह सीटों और बर्थ से लेकर सभी एग्जिट गेटों तक रेट्रो रिफ्लेक्टिव टेप लगाने का निर्देश दिया गया है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र सहित विभिन्न देशों के वैज्ञानिकों ने एक शोध निष्कर्ष में दावा किया है कि तंबाकू का पत्ता कैंसर के कई रूपों से लड़ने की क्षमता रखता है। यूके में टेलर एंड फ्रांसिस लिमिटेड के प्रकाशित जर्नल ऑफ बायोमोलिक्यूलर स्ट्रक्चर एवं डायनेमिक्स में एयू के पूर्व छात्र अमित दुबे, भारतीय वैज्ञानिक आयशा तुफैल और मलेशियाई शोधकर्ता मिया रेउनी और प्रोफेसर केसर ए के एम मोइनुल हक के साथ की गई उल्लेखनीय खोज प्रकाशित हुई है। शोध निष्कर्ष के अनुसार चार तीन हाइड्रोक्सी निलीनो छह सात डाईमेथॉक्सी क्विजानोलोन नामक एक अद्वितीय कैंसररोधी तत्व तंबाकू के पत्ते से निकाला जा सकता है, जिसका कोई स्पष्ट दुष्प्रभाव नहीं होता है। भारतीय नौसेना के शीर्ष कमांडरों ने सोमवार को तीन दिवसीय सम्मेलन की शुरुआत के दौरान कमांडर कॉन्फ्रेंस में भारतीय सेना प्रमुख मनोज पांडे भी नौसेना के कमांडरों से बातचीत की। उन्होंने सीमाओं पर सुरक्षा स्थिति के बारे में संक्षिप्त जानकारी भी प्रदान की। जनरल पांडे ने भारतीय सेना द्वारा किए गए विभिन्न आधुनिकीकरण, स्वदेशीकरण, मानव संसाधनों और तीनों सेनाओं के तालमेल को बढ़ाने के तरीकों पर बात की। इसके अलावा उन्होंने कहा कि तीनों अंगों को एक दूसरे से सीखना चाहिए। सरकार आईडीबीआई बैंक की परिसंपत्तियों का मूल्यांकन करने और रणनीतिक विनिवेश में मदद करने के लिए एक परिसंपत्ति मूल्यांक को नियुक्त करने पर विचार कर रही है। सरकार एलआईसी के साथ मिलकर आईडीबीआई बैंक में लगभग इकसठ प्रतिशत हिस्सेदारी बेच रही है और इसके लिए उसे कई रुचि प्राप्त मिले हैं। सरकार और रिजर्व बैंक इस समय बोलियों की जांच कर रहे हैं। बोली लगाने वालों को बोली प्रक्रिया के दूसरे चरण में जाने के लिए सरकार और आरबीआई से जरूरी मंजूरी लेनी होगी। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने सोमवार को तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन के बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि मुझे स्टालिन से कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत सिर्फ कांग्रेस से है। अगर कल मैं मुसलमानों या ईसाइयों को खत्म करने का बयान दूं तो कांग्रेस क्या इसे मेरी अभिव्यक्ति की आज़ादी मानेगी? चाहे कोई हिंदू हो, मुसलमान हो या ईसाई धर्म हो, क्यों आप उन्हें खत्म करने की बात कर रहे हैं? इसके मुख्य दोषी कांग्रेस सांसद राहुल गांधी है। कांग्रेस देश में हिंदू विरोधी माहौल बनाने का काम कर रही है। वे हिंदू और सनातन के खिलाफ साजिश के सरगना हैं। कई आयकरदाताओं को धारा 80 पी के तहत गलत तरीके से कर कटौती का दावा करने के कारण नोटिस मिलने के कुछ दिनों बाद आयकर विभाग ने स्पष्ट किया है कि उन्हें गलती से नोटिस भेजा गया था। आयकर विभाग ने कहा, आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा एक सौ तिरालीस एक के तहत सूचना त्रुटि विवरण के साथ अनुसूची 80 पी में धारा 80 पी दो ई के तहत कटौती का दावा आय पर नहीं किया जा सकता। किराए की आय के अलावा अनजाने में भेजा गया है। इस संबंध में एक ईमेल संचार शीघ्र ही आपको भेजा जाएगा। हुई सुविधा के लिए खेद है। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने कथित भ्रष्टाचार और सार्वजनिक धन के गबन के मामले में भारतीय रेलवे वित्त निगम के पूर्व अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अमिताभ बनर्जी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। यह मामला आईआरएफसी फंड का उपयोग करके महंगे सोने और गैर सोने की वस्तुओं की खरीद खरीद और वितरण से संबंधित है। आईआरएफसी भारतीय रेलवे के तहत एक अनुसूची ए सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम है, जो मुख्य रूप से रोलिंग स्टॉक के अधिग्रहण और हाल ही में रेलवे बुनियादी ढांचे के विकास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है। मणिपुर पुलिस ने एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की उस फैक्ट फाइंडिंग टीम के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है, जिसने मणिपुर का दौरा करने के बाद राज्य में जारी जातीय संघर्ष के मीडिया कवरेज पर एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी। रिपोर्ट के अनुसार एफआईआर में पहले सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की वो धारा छियासठ ए लागू की गई थी, जिसे 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था। रद्द की गई धारा के तहत ऑनलाइन आपत्तिजनक सामग्री पोस्ट करने वाले व्यक्ति को तीन साल तक की जेल हो सकती है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। विपक्ष के नेताओं ने एक राष्ट्र, एक चुनाव का अध्ययन करने के लिए एक समिति बनाने के केंद्र सरकार के फैसले की आलोचना करते हुए दावा किया कि इससे देश के संघीय ढांचे का खतरा है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि भारत के लोगों के पास 2024 के लिए एक राष्ट्र, एक समाधान है और वह है भाजपा के कुशासन से छुटकारा पाना। इस कदम की आलोचना करते हुए सीपीआई नेता डी राजा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा भारत के लोकतंत्र की जननी होने की बात करते हैं और फिर सरकार अन्य राजनीतिक दलों से चर्चा किए बिना एक तरफा फैसला कैसे ले सकती है। सरकार राजनीतिक दलों और संसद में परामर्श के बिना एक तरफा निर्णय कैसे ले सकती है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने रविवार को मणिपुर की भाजपा सरकार पर इम्फाल घाटी में एथनिक क्लींजिंग का आरोप लगाए और कहा कि इस घटनाक्रम से ज्यादा शर्मनाक कुछ नहीं हो सकता। पूर्व गृह मंत्री ने द हिंदू में आई एक खबर का हवाला दिया, जिसमें दावा किया गया है कि इम्फाल से अंतिम पांच कुकी परिवारों को अधिकारियों ने उनके घरों से जबरन हटा दिया। चिदम्बरम ने ट्विटर पर लिखे एक पोस्ट में कहा, इसका मतलब है कि इम्फाल घाटी में जातीय सफाया पूरा हो गया है, जहां मैतेई लोगों को वर्चस्व है। प्राइवेट सेक्टर के देश के दूसरे बड़े बैंक आईसीआईसीआई बैंक में लापरवाही का एक बड़ा मामला सामने आया है। दरअसल लोन लेते समय एक ग्राहक द्वारा बैंक में जमा कराए गए मूल दस्तावेज खो गए। इस पर राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने बैंक को कड़ी फटकार लगाई और 25 लाख रुपए का मुआवजा शिकायतकर्ता को देने का निर्देश दिया। शिकायतकर्ता मनोज मधुसूदनन की ओर से मानसिक पीड़ा और नुकसान के लिए पांच करोड़ रुपए के मुआवजे की मांग की गई थी। मोदी सरकार ने एक देश एक चुनाव पर पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया, जिसमें आठ लोग शामिल हैं। इसमें शामिल होने के लिए प्रमुख विपक्षी पार्टी कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी को न्योता दिया गया था, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अब अधीर रंजन ने बताया कैसे देर रात ग्यारह बजे उनके पास प्रधानमंत्री कार्यालय से कॉल आया था और इसे कमेटी में शामिल होने के लिए कहा गया था। अपनी बात की सत्यता को साबित करने के लिए उन्होंने कहा कि अगर मेरी बातों पर विश्वास नहीं है तो पेगासस से जाँच कर लीजिए, तब पता चल जाएगा कि हमारी क्या बात हुई, जरूरत पड़े तो जेल भेज दो। जी बीस शिखर सम्मेलन के लिए राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली सजधज कर तैयार है। सारी तैयारियां पूरी की जा चुकी है। ऐसे में दिल्ली पुलिस ने दिल्ली वासियों से किसी भी तरह की अफवाह पर ध्यान न देने की अपील करते हुए लोगों से कहा है कि घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि जी बीस समिट के मद्देनजर नौ और दस सितंबर को दिल्ली में कोई लॉकडाउन नहीं रहेगा। पहले दिल्ली पुलिस ने एक ज्ञापन जारी करते हुए कहा था कि आठ से दस सितंबर तक दुकानें, ऑफिस, पार्किंग, स्कूल और प्राइवेट ऑफिस को बंद करने का जो ऑर्डर निकाला, अब उसे वापस ले लिया गया है। बस सब कुछ रूट डाइवर्ट किए गए हैं। भारतीय वायुसेना का ऑपरेशन त्रिशूल आज यानी सोमवार से शुरू हो चुका है। इस ऑपरेशन का नाम त्रिशूल इसलिए दिया गया है क्योंकि भारतीय वायुसेना किसी भी घातक ऑपरेशन को अंजाम देने में सक्षम है। इस ऑपरेशन में राफेल, एस यू तीस एम के आई, जगुआर, मिराज दो हज़ार, मिग उनतीस, मिग इक्कीस बाइसन लड़ाकू हेलीकॉप्टर, मध्य हवा में ईंधन भरने वाले A W A C S विमान और परिवहन बेड़े को भी तैनात किया गया है। इसके अलावा चिनुक और अपाचे भी अपनी अदम्य ताकत को दुश्मन की सीमा के पास दिखा रहे हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि भारत के पहले सौर मिशन आदित्य एल एक मिशन दूसरा अर्थ बाउंड पैतरेबाजी इंस्ट्रैक बेंगलुरु से सफलतापूर्वक निष्पादित किया गया। इस ऑपरेशन के दौरान मॉरिशस, बेंगलुरु और पोर्ट ब्लेयर में I S T R A C या इसरो के ग्राउंड स्टेशनों ने उपग्रह को ट्रैक किया। प्राप्त की गई नई कक्षा दो सौ बिरासी किलोमीटर गुना चालीस हजार दो सौ पच्चीस किलोमीटर है। अगला युद्धाभ्यास दस सितंबर दो हजार तेईस को लगभग ढाई बजे के लिए निर्धारित है।
बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सरकारी स्कूलों में पहले से घोषित अवकाशों की जगह रक्षाबंधन समेत कई छुट्टियों को खत्म करने संबंधी अपने आदेश को बीते दिन वापस ले लिया गया है। शिक्षक संघ के विरोध को देखते हुए विभाग की ओर से बीते दिन आदेश जारी कर यह स्पष्ट कर दिया गया है कि उनतीस अगस्त को प्रारंभिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में छुट्टियाँ संबंधित आदेश को निरस्त कर दिया गया है। कृष्ण जन्माष्टमी के आगामी उत्सव की तैयारियाँ पूरे देश में तेजी से चल रही है। इस दौरान उत्तर प्रदेश के मथुरा में श्री कृष्ण जन्मस्थान मंदिर में जन्माष्टमी समारोह सफल चंद्रयान तीन मिशन के लिए इसरो वैज्ञानिकों को समर्पित किया जाएगा। श्री कृष्ण जन्मस्थान सेवा संस्थान के सचिव कपिल शर्मा ने कहा, इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के प्रयासों को उजागर करने के लिए उस तत्कालिक निवास स्थान का नाम सोमनाथ पुष्प बंगला रखा गया है, जहाँ भगवान सात सितंबर को मध्य रात्रि को विराजमान होंगे। कृष्ण की मूर्ति के लिए विशेष पोशाक का नाम प्रज्ञान रोवर के नाम पर प्रज्ञान प्रभास रखा गया है। बंगाल और दिल्ली के डिजाइनर विशेष पोशाक को अंतिम रूप दे रहे हैं। फोर्ब्स के द्वारा जारी किए गए दुनिया के सबसे बड़े बैंक की सूची में जेपी मॉर्गन चेस विश्व की सबसे बड़ी बैंक है, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर बैंक ऑफ अमेरिका का नाम है। वहीं इस लिस्ट में तीसरे और चौथे स्थान पर चीन के दो bank, industrial and commercial bank of China limited और एग्रीकल्चर बैंक ऑफ चाइना के नाम है। भारत का एचडीएफसी बैंक भी टॉप पांच बैंकों की लिस्ट में शामिल है। एचडीएफसी बैंक का कुल मार्केट कैप एक सौ सत्तावन दशमलव नौ एक बिलियन डॉलर है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद फहीम, भारती हरी, अनवर करीम खान, जितेंद्र ठाकुर, नौशद अंसारी, एच के शर्मा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, श्री कृष्ण जन्माष्टमी को लेकर आप क्या तैयारियां कर रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।